हेलो स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक है हमारा torque on a current carrying coil in uniform magnetic field. कि किसी भी कोयल को या लूप को किसी भी शेप का हो सकता है, जब भी magnetic field में रखेंगे तो उस पर क्या लगेगी, टॉर्क लगेगी। आज हमने उसी का फॉर्मूला निकालना है कि कितनी टॉर्क लगेगी, ठीक है। तो हम डेरिवेशन करने के लिए लूप कंसीडर करेंगे रेक्टेंगुलर शेप का। तो consider a rectangular loop of length L, breadth B, carrying current I, placed in uniform magnetic field B. कि हमने एक रेक्टेंगुलर कॉइल लिया, उसमें लेंथ कितनी है L, ब्रेथ कितनी है B, उसको magnetic field में रखा जिसकी वैल्यू कितनी है B। कि सपोज ये uniform magnetic field दिखाई मैंने इस तरफ, ठीक है, ये magnetic field दिखा रखी है यूनिफॉर्म B। इसमें मैंने एक कोयल को प्लेस किया, रेक्टेंगुलर कोयल को, रेक्टेंगुलर लूप को, और कैसे प्लेस किया ध्यान से देखना, ये ऐसे प्लेस किया हुआ, पता है कैसे कि सपोज magnetic field इधर है, इस कोयल को ये ऐसे प्लेस किया हुआ टेढ़ा, ठीक है। अब मुझे एक एंगल डिफाइन करना है, समझ आ गया कि ये कोयल ऐसे प्लेस्ड है और ऐसे magnetic field है। इसका नाम दे दिया मैंने क्या, P Q R and S। इसकी लेंथ कितनी है L और ब्रेथ कितनी है B। तो मैं ब्रेथ को चलो नीचे ड्रॉ कर देता हूँ। ये ब्रेथ है कितनी B और इसकी लेंथ कितनी है, इसकी लेंथ है L, और इसमें करंट कितना पास कर रहा है, इसमें करंट पास कर रहा है I, ठीक है। तो अब मुझे एक ओरिएंटेशन डिफाइन करनी है कि ये कितने एंगल पे पड़ा हुआ है। तो उसके लिए फर्स्ट चैप्टर में तुमने एक चीज़ पढ़ी थी, याद है, एरिया वेक्टर। क्या था एरिया वेक्टर, अगर थोड़ा सा रिकैप करें तो it is a vector drawn perpendicular to area या perpendicular to the plane of the loop. कि अगर मैं ये लूप बनाऊं ठीक है, इसमें करंट पास करवाया आई। अब ये प्लेन लूप है, लाइक बोर्ड है हमारा प्लेन। तो मैंने उस चैप्टर में बताया था इसका एरिया वेक्टर बाहर की तरफ भी हो सकता है परपेंडिकुलर और अंदर की तरफ भी हो सकता है। इसके ऊपर हमने सारी डिस्कशन की थी। बट अब जब हम बात कर रहे हैं करंट फ्लो कर रहा है, तो इसमें हम ना कैसे करेंगे डायरेक्शन एरिया लूप की, इनवर्ड या आउटवर्ड अपनी मर्जी से नहीं लेंगे। देखो कैसे, अब इसमें करंट किस डायरेक्शन फ्लो कर रहा है, ऐसे इस डायरेक्शन फ्लो कर रहा है ना, देखो यहाँ से ऐसे, तो कैसे क्लॉकवाइज फ्लो कर रहा है, तो राइट हैंड थंब रूल लगाएंगे, फिंगर को कल करो करंट की डायरेक्शन में, थंब किस तरफ आ गया इनवर्ड। तो इसके लिए जो एरिया वेक्टर बनेगा वो किस तरह बनेगा, नॉर्मली इनवर्ड्स, ठीक है। एंड अगर फॉर एग्जांपल यही लूप होता सेम इसी प्लेन में है, बट करंट की डायरेक्शन अपोजिट होगी, ठीक है, इसमें थी क्लॉकवाइज, इसमें होगी एंटी क्लॉकवाइज। तो अब फिंगर्स को कर करो एंटी क्लॉकवाइज, थंब किस तरफ है, आउटवर्ड, तो इसके लिए एरिया वेक्टर किधर हो जाएगा, इसके लिए एरिया वेक्टर हो जाएगा आउटवर्ड, ठीक है। अब सपोज ये लूप सीधा पड़ा होता, तो ये लूप तुम्हें कुछ ऐसा दिखता सीधा पड़ा हुआ, ये लूप ऐसा दिखता तुम्हें सीधा पड़ा हुआ। अब इसका एरिया वेक्टर किधर होता, इसका एरिया वेक्टर होता इनवर्ड्स। अब ये लूप थोड़ा सा टिल्ट कर दिया, तो एरिया वेक्टर है तो अभी भी इनवर्ड्स बट परपेंडिकुलर इसके, तो एरिया वेक्टर की डायरेक्शन कुछ ऐसे हो जाएगी, ऐसे, ठीक है। एरिया वेक्टर कुछ ऐसे हो गया, बनाना मुझे इस लूप के परपेंडिकुलर है, ये एंगल 90 डिग्री है, ठीक है। अब मैं थीटा एंगल लूंगा किसके बीच में, Magnetic field के बीच में और एरिया वेक्टर के बीच में। तो इस थीटा एंगल को ध्यान रखना किसके बीच में एंगल है, किसके बीच में theta angle. Theta is the angle between area vector of the coil and magnetic field. तो इस चीज को ध्यान रखना कि थीटा किसके बीच में एंगल है, area vector of coil and magnetic field के बीच में। समझ आ गया एरिया वेक्टर कैसे बनाया? देखो अगर इसको सीधा रखता तो ऐसे ही होता ना, तो इसे एरिया वेक्टर किधर होता, इनवर्ड्स, इन, अंदर की तरफ। अब मैंने क्या किया, इसको टर्न कर दिया तो एरिया वेक्टर भी टिल्ट हो गया, बनाना बट परपेंडिकुलर ही है, ठीक है, क्लियर हो गया। अब, अब देखो, अब इसमें पी क्यू में भी करंट है, क्यू आर में भी, मतलब इस लूप की हर ब्रांच में क्या फ्लो, अ, क्या है, करंट है। यहाँ Magnetic field दिखा देते हैं एक और, कि ये पूरा लूप Magnetic field में, मैंने कुछ लाइंस दिखाई है पर पूरा लूप Magnetic field में है। अब इसमें हर इसकी आर्म के ऊपर क्या लगेगा, फोर्स लगेगा, क्योंकि हर एक आर्म में क्या फ्लो कर रहा है, करंट फ्लो कर रहा है। करंट फ्लो करेगा, Magnetic field है तो वहां पे क्या लगेगा, फोर्स लगेगा, ठीक है। तो सबसे पहले निकालता हूं मैं फोर्स ऑन पी क्यू, due to magnetic field. अब इससे पिछले लेक्चर हमने फोर्स का फॉर्मूला क्या पढ़ा था? I L B sine theta, where I is the current, L is the length, B is the magnetic field and theta is the angle between the direction of current and the magnetic field. तो फोर्स का फॉर्मूला, करंट कितना है? I, इसकी लेंथ कितनी है? B, magnetic field कितनी है? B, थीटा कितना है? थीटा किसके बीच में एंगल है? Angle between direction of current and the magnetic field. अभी देखो ये डायरेक्शन ऑफ करंट है इधर, तो अगर मैं इस एंगल को अल्फा ले लूं, ठीक है, इस एंगल को अल्फा ले लिया, अगर मैं यहां पे दिखाऊं तो मैं सिर्फ देखना, ठीक है, ये ऐसे करंट जा रहा है, ये ऐसे magnetic field है, तो मैंने इस एंगल को ले लिया अल्फा, ठीक है। ये डायग्राम में यहाँ इजीली नहीं दिख रहा, बट यहाँ मैंने दिखा दिया कि ये मैंने पी क्यू आर्म ड्रॉ की है और ये पी क्यू में करंट इस डायरेक्शन में, magnetic field इस डायरेक्शन में, तो ये एंगल आ गया अल्फा, तो क्या आ जाएगा? I L B sine alpha. अब इस फोर्स की डायरेक्शन बताओ, तो फोर्स की डायरेक्शन मैंने बताया था कैसे निकालते हैं, I L cross B से। अब किधर करंट से magnetic field की तरफ एरो, तो इधर ड्रॉ किया, तो ऐसे कर्ल किया फिंगर ऐसे, और किस तरफ? ऊपर की तरफ। अब ध्यान रखो ये करंट ना बाहर की तरफ आ रहा है, ठीक है, बाहर की तरफ, तो फिंगर अंदर की तरफ गई और थंब किस तरफ आ गया? ऊपर की तरफ, ठीक है। तो फोर्स किस तरफ आ गया इसमें? ऊपर की तरफ। क्लियर हो गया? तो ये आ गया फोर्स किस पे? पी क्यू पे, ठीक है। और इसका मैग्नीट्यूड आ गया I B B into sine alpha, और डायरेक्शन किधर आ गई इसकी? अपवर्ड्स। क्लियर, समझ आ गया? ठीक है। अब मैं इस डायग्राम को दोबारा बना लेता हूँ एक बार, थोड़ी साइड पे बनाता हूँ क्योंकि मुझे एक और आर्म पे फोर्स लिखना है। अब देखो, force on R S due to magnetic field that is equal to, अब again I L B sine theta, तो आई इसकी लेंथ देखो कितनी है, बी, magnetic field तो यूनिफॉर्म है बी। अब आ गया थीटा की बात, ठीक है, कि एंगल कितना ले, ध्यान से देखना। अगेन मैं सेम डायग्राम बना रहा हूँ, वही लूप वाला, ठीक है। ये करंट ऐसे था, इसमें करंट ऐसे है, ये एंगल magnetic field ऐसे, और इस एंगल को हमने बनाया था क्या? अल्फा। अब magnetic field कैसे है? ऐसे, और ये एंगल क्या होगा? ये एंगल तो अल्फा ही होगा ना, देखो ये वाली साइड और ये वाली साइड पैरेलल है, ये दोनों पैरेलल है, तो अगर ये एंगल अल्फा तो ये भी क्या होगा? अल्फा। अब बट एक चीज ध्यान रखना, क्या जो वेक्टर्स में एंगल होता है ना वो तब लेते हैं जब टेल से टेल कनेक्टेड हो, कि ये एंगल होता है थीटा, ठीक है। जैसे ये वेक्टर है, ये वेक्टर है, सपोज ये ए वेक्टर ये बी वेक्टर, तो इस एंगल को हम थीटा नहीं लिखते, हम थीटा कैसे लिखेंगे? अगर ए वेक्टर ऐसे बी वेक्टर ऐसे, मतलब टेल से टेल ज्वाइन करो देन एंगल आता है वेक्टर का। तो इसमें कौन सा एंगल लेना हमें? ये करंट इधर, ये magnetic field इधर, तो इसमें ये एंगल लेना हमें, ठीक है, क्लियर? तो समझ आ गया, क्योंकि एंगल किसमें था, डायरेक्शन ऑफ करंट और Magnetic field. करंट किस तरफ, इस तरफ, Magnetic field किस तरफ, इस तरफ, तो एंगल कितना हो गया 180 माइनस अल्फा। तो क्या आया, साइन 180 माइनस अल्फा। एक प्रॉपर्टी होती है साइन की, पढ़ी हुई तुमने, sine 180 minus theta is equal to sine theta. तो फोर्स कितना आ जाएगा ये, I B into B into में साइन अल्फा। अब आता है डायरेक्शन ऑफ फोर्स, तो थीटा किस तरफ आ रहा है, देखो इसके अल्फा जो आ रहा है किस तरफ आ रहा है, इस तरफ, तो इस तरफ फिंगर कर गया तो फोर्स किस तरफ आ गया, डाउनवर्ड। तो यहाँ पे फोर्स किस तरफ आया था, पी क्यू पे किस तरफ आया था, अपवर्ड, इस पे किस तरफ आ गया, आर एस पे डाउनवर्ड्स। तो ये फोर्स आ गया डाउनवर्ड्स। ठीक है, अब देखो ये कोयल है ना, ये ऐसे कोयल पड़ी है, एक फोर्स किस तरफ खींच रहा है, ऊपर की तरफ, एक फोर्स किस तरफ खींच रहा है, नीचे की तरफ। कि सपोज यहाँ 5 न्यूटन ऊपर का फोर्स है तो 5 न्यूटन की तरफ फोर्स हो गया नीचे की तरफ, तो इन दोनों फोर्स का इफेक्ट क्या हो जाएगा, नलीफाई हो जाएगा, क्योंकि एक जितना फोर्स ऊपर की तरफ उतना ही फोर्स नीचे की तरफ। तो नेट फोर्स, या लिख लो इसको कैसे, कि इसको मैं लिख दूं एफ पी क्यू वेक्टर और इसको मैं लिख दूं एफ आर एस वेक्टर, तो बोल सकते हैं F P Q vector plus F R S vector is equal to zero, कि दोनों को ऐड करके क्या आएगा, जीरो। और you can say force on arm, force on arm P Q is equal and opposite to force on arm R S. So दोनों एक दूसरे के इफेक्ट को क्या कर देंगे, नलीफाई कर देंगे। ठीक है, मतलब इनकी वजह से कोई भी नेट फोर्स नहीं लगेगा। क्या इनकी वजह से टॉर्क लगेगा? देखो अगर मैं इस नोटबुक को ऊपर की तरफ खींचूं और नीचे की तरफ खींचूं तो क्या ये नोटबुक रोटेट करेगी? नहीं। तो नेट फोर्स कितना हो गया, जीरो। ठीक है, क्लियर, नोट कर लो इसको। तो अभी तक हमने पढ़ लिया कि जितना फोर्स पी क्यू पे ऊपर की तरफ लगा उतना ही फोर्स आर एस पे नीचे की तरफ लगा, तो इनकी वजह से नेट फोर्स कितना हो गया, जीरो। अब मैं फोर्स निकालूंगा किस पे, सपोज क्यू आर पे, तो force on Q R due to magnetic field, कि क्यू आर के ऊपर फोर्स Magnetic field की वजह से। Again formula I L B sine theta, तो लगाते हैं फॉर्मूला। करंट तो आई है, लेंथ कितनी है इसकी अब एल, Magnetic field कितनी है बी, थीटा देखते हैं हम कितना है। अब करंट किस तरफ आ रहा है, नीचे की तरफ, Magnetic field की तरफ इधर, तो थीटा कितना हो गया 90।
तो थीटा हो गया 90। तो I L B sine 90 that is equal to I L B. अब इसकी डायरेक्शन, अब Magnetic field और करंट की डायरेक्शन परपेंडिकुलर है तो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल लगा सकते हैं हम। Magnetic field किधर, इधर, करंट किधर नीचे, तो फोर्स किस तरफ आ गया, बाहर की तरफ। देख लो Magnetic field इधर, करंट नीचे की तरफ, फोर्स की तरफ आ गया आउटवर्ड्स। तो यहाँ पे ये फोर्स की डायरेक्शन किधर आ गई, आउटवर्ड्स। ठीक है, next force on P S due to magnetic field. ठीक है, अब आई क्या है, अगेन करंट पास आई कर रहा है, लेंथ अगेन एल है, देखो बी Magnetic field, थीटा कितना है 90। देखो कैसे करंट ऊपर की तरफ, Magnetic field इधर, अगेन थीटा कितना है 90। ठीक है, तो थीटा 90, तो क्या फॉर्मूला आ गया इसका भी, I L B. अब इसकी डायरेक्शन देखते हैं, अगेन परपेंडिकुलर है तो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल लगा सकते हैं। Magnetic field फिक्स कर ली, करंट की तरह ऊपर किया ऊपर, तो फोर्स की तरफ आ गया इनवर्ड्स, तो इसमें फोर्स किधर आ गया इनवर्ड्स। तो देखो फोर्स तो ये भी यार इक्वल एंड अपोजिट आ गया, ये भी फोर्स देखो I L B आया था, ये भी I L B आ गया, ये आउटवर्ड्स ये इनवर्ड्स। तो जितना फोर्स बाहर की तरफ लग रहा है उतना ही फोर्स अंदर की तरफ लग रहा है, लग रहा है ना। तो नेट फोर्स अगेन कितना हो जाएगा, जीरो। तो net force due to F P Q F Q R, F Q R and F P S is zero. कि नेट फोर्स अगेन कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है। तो नेट फोर्स तो चारों आर्म्स पे जीरो हो गया ना, इस पे ऊपर की तरफ था और इस पे नीचे की तरफ, इस पे बाहर की तरफ, इस पे अंदर की तरफ, तो नेट फोर्स तो जीरो ही हो गया। तो क्या पता लगा कि net force on the loop due to uniform magnetic field is zero. कि लूप के ऊपर इस uniform Magnetic field की वजह से नेट फोर्स कितना आ रहा है, जीरो। अब ध्यान रखना, इस पॉइंट को इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना कि ये लूप चाहे किसी भी शेप का क्यों ना हो, ये लूप चाहे किसी भी शेप का क्यों ना हो, अगर Magnetic field यूनिफॉर्म है तो नेट फोर्स हमेशा जीरो आएगा, कंसेप्चुअल क्वेश्चन में काम आएगा। चाहे इसकी जगह circular loop क्यों ना होता, चाहे इसकी जगह circular loop क्यों ना हो, तो भी नेट फोर्स क्या होएगा, जीरो। तो इस चीज को ध्यान रखना, ठीक है, कि अगर Magnetic field यूनिफॉर्म है, ये ध्यान रखना, तो net force on the loop, चाहे उसकी कोई भी शेप क्यों ना हो, कितना होगा? जीरो। अब देखते हैं क्या ये फोर्स, ये फोर्स टॉर्क प्रोड्यूस करेगा। अगेन मैंने एक कॉइल बनाई, इस पे फोर्स किस तरफ था? बाहर की तरफ। तो सोचो एक फोर्स को बाहर की तरफ खींच रहा है, ये फोर्स किस तरफ था? अंदर की तरफ। एक फोर्स को अंदर की तरफ, क्या ये रोटेट करेंगे इसको? तो ये जो वाला फोर्स है ये क्या प्रोड्यूस करेंगे? ये कपल प्रोड्यूस करेंगे बेसिकली, जिसको रोटेट करेंगे। इसको रब कर रहा हूं मैं, नोट करो जल्दी। तो अगर मैं बात करूं एफ ऑन क्यू आर, तो कितना आया था ये? ये आया था I L B. F on P S, ये भी कितना आया था? I L B. Now F Q R and F P S produces a couple. कि एक कपल को प्रोड्यूस करेंगे। कपल समझते हैं ना क्या चीज होती थी? प्लस वन में पढ़ा था इक्वल एंड अपोजिट फोर्स जो अलग अलग लाइन ऑफ एक्सिस पे एक्ट कर रहे हो। तो इक्वल एंड अपोजिट फोर्स है ना, एक फोर्स किस तरफ है? बाहर की तरफ, एक फोर्स है अंदर की तरफ। अब इसको अगर ऊपर से देखें हम किस तरह से, ऊपर से टॉप व्यू इसका, ठीक है, कहां से देखें इसको? ऊपर से टॉप व्यू। तो क्या दिखेगा कि हमें एक लेंथ दिखेगी, कौन सी? ये वाली लेंथ। एक फोर्स किस तरफ है? अंदर की तरफ, तो ये फोर्स ऐसे दिखेगा अंदर की तरफ, और ये फोर्स किस तरफ दिखेगा? बाहर की तरफ। ठीक है, क्लियर। अगर मैं इसको नाम दे दूं एफ, सपोज कौन सा था ये? क्यू आर, और ये एफ कौन सा था? पी एस। तो ये आ गया हमारा एफ पी एस और ये आ गया हमारा एफ क्यू आर। ठीक है, अब मैं यहाँ से राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ कर दूं। ठीक है, यहाँ पे इसका था एरिया वेक्टर बाहर की तरफ ये, और यहाँ था इस पे Magnetic field इधर, और ये एंगल था थीटा। ठीक है, ये डायग्राम समझ आ गया। इसको हमने ऊपर से देखा, एक फोर्स किस तरफ देखा? अंदर की तरफ, एक फोर्स किस तरफ देखा? बाहर की तरफ। तो हमने ये डायग्राम बनाया इसका। ठीक है, इमेजिनेशन हो रही है ना, ये बनाया एक फोर्स अंदर की तरफ, एक फोर्स बाहर की तरफ। अब हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी, ध्यान रखना, कौन सी property? Angle between two sides is equal to angle between their normals. कि जो दो साइड्स के बीच में एंगल होता है वही उनके नॉर्मल्स के बीच में एंगल होता है। अब देखो क्या ये वाली साइड, ये जिसको मैं वन मार्क कर रहा हूँ, और ये वाली साइड नॉर्मल है, समझ गए, जिसको मैंने वन वन मार्क किया, ये दोनों नॉर्मल है। सिमिलरली ये वाली एरिया वेक्टर और ये वाला एरिया वेक्टर क्या है? नॉर्मल है, आपस में परपेंडिकुलर है ना। एरिया वेक्टर तो कंडीशन ही होती है कि प्लेन ऑफ लूप के क्या होना चाहिए? परपेंडिकुलर। तो अगर ये एंगल थीटा इन दोनों के बीच में, तो इन दोनों के बीच में एंगल भी क्या होना चाहिए?
थीटा। समझ आ गया? तो angle between two sides is equal to angle between their normals. तो मैंने ये प्रॉपर्टी इसलिए समझाई कि एंगल भी क्या है, थीटा। बुक में सीधा दिया होता है, बट तुम्हें पता होना चाहिए कैसे आया ना। अब इसके बाद टॉर्क ड्यू टू कपल, क्या फॉर्मूला होता है टॉर्क ड्यू टू कपल का? फोर्स इनटू में perpendicular distance between the axis of force. बस ये लिख दो simple, force into perpendicular distance. Now force तो दोनों बराबर ही थे कपल में, तो फोर्स कितना आ गया, आई एल बी। अगर मैं इस ट्रायंगल का नाम दे दूं सपोज ए बी सी, तो एक फोर्स की एक्सिस ये रही, दूसरे फोर्स की एक्सिस ये रही, परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या बना, बी सी बना। समझ आ गया? एक फोर्स की एक्सिस ये रही, एक फोर्स की एक्सिस ये रही, बीच में परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या बना, बी सी। अब देखो मुझे बी सी निकालना है, क्या ए सी की वैल्यू, ये जो चीज़ है ये मैंने बनाई है ना यहाँ पे ऐसे, ये चीज़ किसके इक्वल है, लेंथ के, वो सॉरी ब्रेथ के, बी के। तो ए सी किसके इक्वल है हमारी, बी के। अब देखो यहाँ से साइन थीटा क्या आएगा, साइन थीटा ट्रायंगल ए बी से परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, परपेंडिकुलर क्या है, बी सी अपॉन में ए सी, ए सी की वैल्यू क्या है, बी, तो बी सी क्या आ गया यहाँ से, बी साइन थीटा। पुट कर दो वैल्यू यहाँ पे, आई एल बी इंटू में बी साइन थीटा। क्लियर? तो ये आ गया हमारा टॉर्क। तो टॉर्क विल बी, इसको मैंने इकट्ठा कर लिया, सॉरी यहाँ स्मॉल बी आएगा, I L into B, B sine theta. तो L into B that is area, तो I A B sine theta. ये फॉर्मूला आ गया हमारा किसका, torque acting on a coil. But एक चीज ध्यान रखना, हम थीटा एंगल किसके बीच में लेके चल रहे थे, angle between area vector and the magnetic field. ठीक है, इस एंगल को ध्यान रखना, बच्चे इसमें बहुत ज़्यादा गलती करते हैं। ठीक है, इतना नोट करो जल्दी। अब अगर यहाँ पर एन नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं, if there are n number of turns, n number of turns मतलब ये कॉइल है ना, इसमें एक सिंगल टर्न था, इसी के ऊपर एक और टर्न, इसी के ऊपर एक और टर्न, इसी के ऊपर एक और टर्न, तो टोटल करंट एक से आई, तो टू से टू आई, थ्री से थ्री आई, तो एक के ऊपर लगा आई ए बी साइन थीटा, दो के ऊपर क्या लगता है two I B sine theta. अगर एन नंबर ऑफ टर्न्स हो गए तो क्या फॉर्मूला रहता, torque is equal to N I A B sine theta, where N is the number of turns. ठीक है, मैं बार बार बोल रहा हूँ थीटा एंगल को ध्यान में रखना, किसके बीच में एंगल है, angle between area vector and the magnetic field. अगर मैं लिखूं इसको वेक्टर फॉर्म में, इसको लिखे किसमें, वेक्टर फॉर्म में। तो torque vector will be equal to N I and area vector into में magnetic field A cross B. तो ये आ गया वेक्टर फॉर्म में, ठीक है। अगेन टॉर्क की डायरेक्शन कैसे निकाल सकते हैं हम, ए क्रॉस बी के प्रोडक्ट रूल से, वो मैं तुम्हें सिखा चुका हूँ बड़ी बार। तो टॉर्क की डायरेक्शन कैसे निकालेंगे हम, राइट हैंड थंब रूल से, ठीक है। और जो मेरी टॉर्क है that will be perpendicular to area vector and also perpendicular to magnetic field, ठीक है। इसके बारे में पढ़ चुके हैं पहले, नोट करो, फिर मैं इसको रब कर रहा हूँ, ठीक है, कर लिया नोट। अब देखो टॉर्क का फॉर्मूला क्या आ गया था हमारा, N I A B sine theta. Tau is the torque, N is the number of turns, I is the current, A is the area, B is the magnetic field and theta is the angle between, uh, sorry, angle between the area vector and the magnetic field, ठीक है। इस चीज़ को पढ़ चुके हैं। और अगर इसको वेक्टर फॉर्म में लिखो तो कैसे लिखोगे, torque vector is equal to N I A cross B, इसे लिखते हैं वेक्टर फॉर्म में। अब स्पेशल केस डिस्कस करते हैं दो। पहला case, if theta is zero degree, if theta is zero degree, ये ध्यान रखना थीटा किसके बीच में एंगल था, थीटा था angle between area vector and magnetic field. तो क्या क्या केस पॉसिबल है, एक तो ये केस पॉसिबल है, देखो ये ऐसे magnetic field किधर है, इनवर्ट्स, और ये ऐसे कॉइल पड़ी हो, ठीक है। अब इस कॉइल का या तो एरिया वेक्टर अंदर की तरफ हो गया बाहर की तरफ, तो मैंने जीरो बोला है तो ऐसे करंट ले लो, तो ऐसे लिया तो हम देखो किस तरफ आएगा, अंदर की तरफ, तो थीटा कितना हो गया जीरो। तो इस कंडीशन में टॉर्क क्या हो जाएगा, zero, because sine zero is zero. और थीटा वन एट्टी हो तो टॉर्क फिर भी क्या होगा, जीरो। इसका मतलब अगर प्लेन जो है, अब देखो एक केस और पॉसिबल था, ये ऐसे magnetic field होती ठीक है, और ये लूप ऐसे पड़ा होता है बिल्कुल परपेंडिकुलर इसके, ये परपेंडिकुलर है, कैसे कि ये ऐसे और ये Magnetic field ऐसे, समझ आ गया, ये ऐसे और ये Magnetic field ऐसे। अब एक फोर्स ऊपर की तरफ, एक फोर्स इधर और नीचे की तरफ जीरो, एक फोर्स इधर, एक फोर्स इधर, तो उनका इफेक्ट भी क्या जीरो, ये भी घुमा नहीं पाते, तो टॉर्क फिर कितना हो रहा था जीरो, क्योंकि इसका एरिया वेक्टर भी या तो इधर आएगा, वो करंट की डायरेक्शन में डिपेंड करता है, या इधर आएगा, तो अगेन टॉर्क क्या हो जाएगा जीरो। तो थीटा जीरो है, बट ये ध्यान रखना कि जो प्लेन ऑफ कोयल है that is perpendicular to magnetic field. तो सीबीएसई में बड़ी बार कंफ्यूज करता है कि दे देगा plane of coil is perpendicular to magnetic field, find the torque. तो बच्चे क्या बोलते हैं थीटा 90, जैसे ही प्लेन परपेंडिकुलर देखा थीटा 90 बोल देंगे। अरे थीटा किसके बीच में एंगल लिया था हमने, एरिया वेक्टर में और Magnetic field में। तो परपेंडिकुलर देखो तो थीटा 90 मत पुट कर देना, थीटा देखना कि एरिया वेक्टर के साथ कितना एंगल बना रहा है। तो अगर तुम्हें कोई प्लेन दिख जाए जो Magnetic field के परपेंडिकुलर हो तो टॉर्क कितना कर देना वहां पे जीरो। क्लियर, ठीक है। तो इस पॉइंट को नोट करो। अब एक और पॉइंट, ये पॉइंट समझ आ गया, इफ थीटा इज 90 डिग्री, इसका मतलब कि जो एरिया वेक्टर है that is perpendicular to magnetic field. ठीक है, वो कैसे पॉसिबल है, ये Magnetic field और ये ऐसे कोयल पड़ी हुई है। ठीक है, अब अगर मैं इस डायरेक्शन में करंट ले लूं तो इसका एरिया वेक्टर किस तरफ होगा, इसका एरिया वेक्टर होगा अंदर की तरफ, है ना, तो Magnetic field की तरफ इधर, तो थीटा कितना हो गया 90। और अगर इसके अपोजिट डायरेक्शन में भी करंट होता, ठीक है, अगर इसके अपोजिट डायरेक्शन में भी करंट होता तो भी एरिया वेक्टर किस तरफ आता, बाहर की तरफ, Magnetic field की तरफ इधर, तो भी थीटा कितना 90। तो थीटा 90, टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है, N I A B sine 90 degree. तो torque will be equal to N I A B. This will the condition for maximum torque, this is the condition for maximum torque. और थीटा जीरो हो या 180 हो, this is the condition for minimum torque. ये किसी कंडीशन है मिनिमम टॉर्क की। तो इसमें जो मेरा प्लेन ऑफ कोयल है, जो इसमें मेरा प्लेन ऑफ कोयल है that is parallel to magnetic field. ये वही सेम चीज आ गई जो हम एरिया वेक्टर में करते थे फ्लक्स में, वही सेम चीज है कि प्लेन ऑफ कोयल पैरेलल देखते ही बच्चे थीटा जीरो पुट कर देते हैं, टॉर्क जीरो कर देते हैं, बट ऐसा नहीं है। प्लेन ऑफ कोयल पैरेलल है तभी तो यार एरिया वेक्टर परपेंडिकुलर है, क्योंकि एरिया जो वेक्टर है हमारा that is perpendicular to plane of coil. तो इन दोनों केस को ध्यान रखना कि जब थीटा जीरो है तो इसका मतलब जो मेरा प्लेन ऑफ कोयल है वो क्या है, परपेंडिकुलर, बट एरिया वेक्टर क्या है, parallel to magnetic field. But area vector क्या है हमारा, पैरेलल टू magnetic field. अगर थीटा 90 है मतलब area vector perpendicular to magnetic field but plane parallel to magnetic field, ठीक है, क्लियर। तो इस कंडीशन में टॉर्क लगेगा मैक्सिमम, इस कंडीशन में टॉर्क लगेगा मिनिमम। दोनों पॉइंट्स को इंपॉर्टेंट मार्क कर लो। इसके ऊपर तो तुम्हारा एनसीईआरटी में क्वेश्चन दिया हुआ है, वहां पे भी टॉर्क जीरो आती है, ठीक है, तो नोट कर लो इसको। तो आज का हमारा टॉपिक बस यहीं तक था। टॉपिक था हमारा क्या, torque on a current carrying coil in magnetic field. तो हमने इसका एक्सप्रेशन निकाल लिया N I A B sine theta, और वेक्टर फॉर्म में torque is equal to N I into A cross B. बस बार बार बोल रहा हूँ, थीटा एंगल ध्यान रखना किसके बीच में, angle between area vector and magnetic field. और एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट आया इसमें क्या, कि किसी भी कोयल किसी भी शेप का क्यों ना हो, लूप किसी भी शेप का क्यों ना हो, अगर उसको यूनिफॉर्म magnetic field में रखे तो नेट फोर्स कितना होगा, जीरो। इस पॉइंट को ध्यान रखना। कई बार क्या बोलता है कि फॉर एग्जाम्पल ये magnetic field है, ठीक है, इसको रब कर दूं, ये magnetic field है, यहाँ पे उसने circular loop रख दिया, ठीक है, circular loop रख दिया, बोला कि बताओ नेट फोर्स कितना है, तो नेट फोर्स कितना, जीरो। Magnetic field uniform दिखनी चाहिए, जैसे ही कोई कॉइल पड़ी हो नेट फोर्स हमेशा कितना होगा, जीरो। अच्छा, जो ये फॉर्मूला है ना तुम्हारा, torque is equal to N I A B sine theta, ये किसी भी शेप के लिए वैलिड है कि अगर सर्कुलर शेप आ जाए तो सिंपली एरिया को क्या पुट कर दो, पाई आर स्क्वायर। क्या पुट कर दो, पाई आर स्क्वायर। तो कर जाते जाते एक और कंसेप्चुअल क्वेश्चन याद आ गया। क्या क्वेश्चन था वो, ध्यान से देखना, एनसीईआरटी क्वेश्चन है तुम्हारा, कि एक वायर है, उस वायर से हमने दो शेप बनाई, एक तो बनाई हमने स्क्वायर शेप और एक शेप बनाई हमने सर्कुलर, बट वायर की लेंथ सेम है, और बोला है दोनों को हमने magnetic field में रखा और इसी ओरिएंटेशन में रखा। कैसे कि ये वायर, ये ऐसे स्क्वायर शेप, ये ऐसे magnetic field और ये ऐसे सर्कुलर शेप। तो बोला बताओ टॉर्क किसके केस में मैक्सिमम होगा, दोनों में टॉर्क तो एक्ट करेगा, यही formula N I A B, current दोनों में सेम बोल दिया, magnetic field सेम है, तो टॉर्क का फॉर्मूला क्या आएगा, टॉर्क का फॉर्मूला आएगा भाई N I A B, theta तो 90 हो गया, एरिया वेक्टर अंदर की तरफ बनेगा। अब एन तो दोनों में सेम नंबर ऑफ टर्न्स तो है ही नहीं, चलो सिंगल टर्न है, ये क्वेश्चन है, current same magnetic field same, तो torque is directly proportional to area, मतलब जिसका एरिया ज़्यादा होगा उसकी, उसके ऊपर टॉर्क भी क्या लगेगा, ज़्यादा। अब क्वेश्चन आता है बताओ एरिया सर्कल का ज़्यादा है या स्क्वायर का ज़्यादा है, तो इसके लिए तुम्हें मैथ्स पता होना चाहिए कि for a given length, for a given length area of circular shape is maximum. ये प्रॉपर्टी या पता होनी चाहिए, मैथ्स की प्रॉपर्टी है ये, कि अगर मैं बोलूँ ना कि मेरे पास एक वायर है, उससे कोई मर्जी शेप बनाओ और ऐसी शेप बनाओ जिसका एरिया मैक्सिमम हो, तो उसे सर्कुलर शेप बना देना, उसका एरिया मैक्सिमम आएगा। तो किसका एरिया ज़्यादा है? सर्कुलर शेप का। तो इसके केस में टॉर्क भी क्या लगेगा? ज़्यादा लगेगा, तो टॉर्क विल बी मोर, ठीक है। बट वो तभी होगा जब तुम्हें इस प्रॉपर्टी का पता होगा, अदरवाइज तुम तो बोलोगे टॉर्क सेम है, एरिया सेम होगा, बट ऐसा नहीं है। For the given length area of circular shape क्या होती है हमारी? मैक्सिमम होती है, ठीक है। तो आज के लेक्चर के लिए बस इतना ही, नोट कर लो इसे।